तो जैसे कि आप देख पारे हैं, हमारे पास हैं Redmi Note 7 Pro, आज इसके अंदर हम OnePlus 7 का Oxygen OS ROM जो यूज यूज कर रहे हैं, जो की Android 10 के इन्थ पर बेस्ट है, मैं आपको बताऊंगा इसके इन्थे क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलते हैं और कैसे आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं आप इस रोम को Redmi Note 7 Pro के लिए पोर्ट किया है, तो अगर आप इस रोम को इंस्टॉल करते हैं, और आप कोई भी इशू जो है फेस करने को मिलता है या को बग वेर मिलता है, तो आप इसको रिपोर्ट कर सकते हैं, उनके टेलीग्राम के ग्रूप के उपर इसका लिंक मैंने टाल दिया है, मैं आपको पहले बता रहता हूँ, यह रोम जो है OnePlus 7 का पोट है, तो आपको चोटे मोटे बगस जरूर के बिल जाते हैं, यह मसूचीगा कि पूरे का पूरे फीचर जो है, आपको OnePlus 7 के मिल जाएंगे, और आपका Redmi Note 7 Pro जो है OnePlus 7 की तरह काम करना शुरू करते है ऐसा नहीं होता है, क्योंकि हार्डवेर में काफी फर्क होता है दोनों फोन्स की, अवर्राल देखा जाए, तो रोम काफी स्मूथ है, और काफी पॉफटली जो है, इस टाइम पेहले के मुकाबले काफी बेटर तरीके से काम कर रहा है, तो चलिए, आज के इस वीडियो को अगर चैनले पे नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रू कर लेगा, और साथ ही साथ लाइक, कमेंट, शेर करना मत भूलेगा, तो सबसे बेल तो मैं आपको अबाउट फोन पे इस दिखा जाता हूँ, यह लिए डिवाइस नहीं, वन प्लस टेवन जो डेवलप रहे ह तो रोम का लुक जो है कुछ इस तरीका आपको देखने को मिलता है, इसके अंदर जो है काफी सारी ऐसे एपस हैं, इनको रिमूव कर दिया गया है, जो आपके फोन के परफार्मेंस के ओपर फरक डालते हैं, तो आपको परफार्मेंस अची मेले, तो एक तरीके से रोम और जो की पॉफेक्ट्ली काम कर रहा है पिना कि जो की चाए, पोटेड मोड हो चीया नाइट साइड मोड हो चाह ए स्टर फोटग्राफिक मोड हो, यह सारे मोड जो है पॉफेक्ट्ली इस Gcam के अंदर काम करने हैं, इससे अची बात जो है एंड़ुट 10 के जेस्टरस आप आपके फोन के ओपर गूगल एसिस्टेंट जो यहां पर लॉंच हो जाता है यही नहीं आपको इसके इंदर वोल्टी और वो वाइफाई कॉलिंग जो मिल जाती है जो कि पॉफेक्टली काम गर रही है उसमें सचैस्ट कोई भी इसू नहीं है पहले के मुकाबरी बैटरी पर वाधू कि उस्टेंग के अदांज़ों आपको उसमें बारे में कोई अंदाजार नहीं लगासेक हमसेक में क्वेल्य इभी वॉल्टे उब्यूर आउजर अपक्षिंवं और सुद्य ऑंको जाते हैं अब देख पर हैं हुमकों आइकन पैक के अंदर आपको सिर्फ एक ही आइकन पैक मिलता है जैसा कि मैंने आपको बताया है काफिस हेविली डिपलोटेड रूम है इस टेंग के अंदर तो वनप्लस के भी जो कुछ कुछ कस्टमबाइजिशन थी यानि कि आइकन पैक वेरा वो इसमें नहीं डाले गए है आप खुद उनको दाउलोड कर सके और अपने फोन के यूज कर सेंग चुके हैं अपको कुछ इस तरीका आप देखने मिलता है जिसका आप इसको बैदिबके सेंगें कर जाते हैं कॉन कॉन से आपको चाहिए जैसे आपको काफी सारी सिके निगर फोकस मोड बेटाइम मोड अगर सिट के बात करें इसके पूरा आपको one plus seven क के इसके अंदर देखने को बिलता है सबसे उपर separate isرو को छाहिए ऊजिए चाहिए सब्सक्राइक सांडब हो चुकिंग है आहां से इक हैं पर करना हां से अीने विलते हैं किस्टुमाईजिश्म में जैसे मरें बिदाया है आप प्री इसे थीम के अंदर जो है जिए डाक मोड को इनेबल कर सकते हैं यहां से वालएपडर को सोब करते हैं इसके तोन को चैनल कर बाते हैं कंपी सारी तोन के आप है चाहिए जिसे Colorful Light यह Dark जो भी आपको चाहिए उसको Setup कर लीजे यहाँ पर उसके बात आपको नीचे बटन की Shape के Option मिलते हैं किस तरी की Shape चाहिए उनको आप यहाँ पे Easily यूज़ कर बाते हैं यह कुछ Option मिलते हैं आइकंट पैक की Option मिल जाते हैं और सांट के भी आपको option मिल जाते हैं जिसमें आपको रुब तो और वन प्लस के फॉंट आफ यहां पे टेक आउट कर पाके तो यह चीज़े कस्टमाइज़िशन मिलती है सांट एंड वाइबरेशन का पैनल परफेक्टली काम कर रहा है उसमें इस चैस कोई इस्टमाइबरेशन को मिलता है आपको इसके अंदर पाकि आपको फोन रिंटोन वाइबरेशन यह कुछ चॉप आप्शन मिल जाते हैं जिस्तम सांट टच वाइबरेशन यह चीज़ें अगर आपको इसके अंदर बग्स देखने को मिलता है तो मैं टेलिग्राम को जो ग्रूप है इनका आउक्सिजन ओवेस का इसके लिंक मैंने दे दिया है आप वहाँ पर जाकि बग्स को रिपोर्ट कर सकते हैं बटने जेशन में जाए तो आपको जो है अलर्ट स्लाइडर आपके फोन में काम नहीं करेगा क्योंकि आपके फोन के अंदर वो हाड़वेर का फीचर नहीं है नविगेशन बार एड जेश्टर में आप जेश्टर को चेंज कर सकते हैं इस ताइम पर हम जो एंडुए 10 के जेश्टर से यूजज कर रहे हैं और हमने जो बॉटम बार आ आपको यहां पर देखने को मिल जाते हैं उसके बाद थोड़ा और नीची जाएं तो आपको एप से नोटिवेशन मिल जाता है जिसका पैनल कुछ इस तरीके से हैं जिसके अंदर आप स्क्रीन टाइम को जाके चेक आउट करते हैं क्या आपका स्क्रीन टाइम रहा वो सारे आपको मिल जाते हैं अपर परमिशन को आप यहां पर मैनेज कर सकते हैं यह कुछ चीज़ें आप यहां पर जाकर चेक आउट कर सकते हैं सिक्यूर्टी एंड लॉक स्कीन में आपको इसके अंदर फिंगरप्रिंट फेस अनलॉक दोनों मिल जाता है यह लिए कि फेस अनलॉक से जो हमारा फोन जो अनलॉक हो गया तो फेस अनलॉक जो है इसमें परफेक्टली काम कर रहा है उसी तरीके से फिंगरप्रिंट सेंसर परफेक्टली इसके निदर काम करते हुए नजर आ रहे हैं बाकि बैटरी का पैनल आपको इस तरीका इसके नदर देख पाते हैं जिसमें आप बैटरी सेवर बैटरी अप्रमाजिशन एक कुछ चीज़ें आप यहां पर चेक आउट कर पाते हैं डिशल वेल बेई यानि स् पासवर्ट सेट अप करके चेडूल पावर ऑन ओफ उन प्लस लैब मिल जाता है क्योंकर रप्लाइइ इन लैंसके जिसको आप यहां से एकसेस कर सकते हैं और इसके डेमो को भी यहां से चेक आउट कर सकते हैं तो यह सब आप्शन आपको यूटिलिटी समें मिलते हैं सिस् आपको पूछन का सारा पैनल हम देख चुके हैं जैसे कि मेरे आपको रहता है ज्यादा एप्लिकेशन सा आपको इसके अंदर देखने को नहीं बिलती है कि इससे आपके फोन की परफोर्मेंस और आपके फोन की जो है रहा है में एक्टियोटी है आपको इस फाइल मेंजर फाइल्स, गेम, फेस, मैसेज, फोन कॉल्स, प्ले स्टोर यह सब चीज़ें यहां पर देखने को मिल जाए अब काफी लोग पूछते हैं पब जी आप कौन से मोड पर खेल पाते हैं तो यह दिखिए इस टाइम पर आपकी स्क्रीन के अपर पब जी का ग्राफिक पेज है आप ग्राफिक्स को HD मोड पर ले जाएं और फ्रेम रेट को लो मीडियम हाइप पर रसते हैं बैलन्स पे आप अल्टा लवल तो चाषते हैं और स्मूथ पर आप अल्टा लेवल पर इसके अंदर गेम्स को खेल पाते हैं आपको इसके अंदर गेमिंग मोड बिल जाता है और उसके अंदर कस्टम रेका रिंस्टार रहता हूँ अगर आप इस फोन को यानि इस रोन को रूट करना चाते हैं तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप मैजिक्स 20.3 को यूज करें 20.4 को नहीं डेवलोपर ने भी 20.3 को ही मेंशन किया है तो आप रूट करना जाते हैं तो मैं इस 20.3 से इसको रूट करेंगे तो फाइल में चलते हैं आपको सिर्फ एक फाइल को जो है सेव कर लेना है अपने फोन के अंदर जिसका लिंक मैंने डिस्किप्शन में डाल दिया है वहां जाके आप इस वर्जिन को चेक करेंगे और उसके बर क्लिक करेंगे उसके बाद वस्झं जो है आपने डाउन् लोट कर लेना है नीचे मैंने लिखा हुआ है कौन सा वर्जन हम यूज कर रहे हैं और आप उस हहां से जाके उस वर्जन को जाके डाउनलोड कर लेंगे के बाद आप अपने फोन को सिच अफ कर देंगे और अपने फोन को कस्टम रिकावरी पे बूट करेंगे जैसे कि हम volume up और power के button को hold रखते हैं और अब हमारा phone जो है जिस हम orange fox की recovery यूज़ कर रहे हैं, उसके ओपर boot करेगा. तो ये दीखिए हमारा phone जो है orange fox की recovery आप बूट कर चुका है. मैं फिर से कह रहा हूँ, backup ज़रूर ले लिजए किज़े जब कभी भी आप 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 जो ये इंस्टॉल हो जाएगा उसके आगर आप रूट करना चाहते हैं तो 20.3 वर्जन जो है को इंस्टॉल कर लें तो इस तरीके से जो है आप Oxygen OS Roam को इंस्टॉल कर सकते हैं तो उम्मीद करता हूँ आपको आज है वीडियो पसंद आया तो प्लीज चैनल को सपोर्ट जरू कि करें और सब्सक्राइब करना मतने का तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केर और बाबाई